सूप्रभाद मित्रों, मैं प्रिती पंडित गोडगाउं से, मेरी हरी बरी छत्पे आपका स्वागत है, आज मैं आपको बागवानी के बारे में कुछ बाते बताऊंगी, जो हमारे स्वास के लिए बहुत ही लाबदायक है बागवानी शब्द ग्रीक भाषा में से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है उध्यान की खेती, इसका सरल भाषा में अर्थ है कि खेत में विबिन परकार का पौद रोपन करके उसकी विकास की देखबाल करना और आजकल बागवानी एक बहुत एक तेजी से बढ़ता हुआ, एक क्रिशी व्यवस्याय भी होता जा रहा है, हमारे लिए क्यों अवश्यक है? यह एक तरह का व्यायाम है, जो आपको रुजाना मानसिक शान्ती और मानसिक स्वास प्रदान करेगा इतना ही नहीं, बागवानी की खुदाई, रोपन, खरप्रत्वार, खीचना और कटाई जैसी प्रक्रियाएं, हडियों और मास पेशियों को मजबूर बनाती हैं पंच तत्वों से बना हमारा शरीर को स्वस्त रखने के लिए प्रक्रती में अद्बुच शक्ती है इसका लाब उठाने के लिए हमें पेड़ पोधे और मिट्टी से अपना जुडाब बढ़ाने की जुरूरत है पागवानी को अपना कर यह किया जा सकता है जितना समय हम बगीचे में बिताएंगे उतने ही अधिक शांत हो सकेंगे बगीचे की हर्याली से हमारा मन परफुलित हो जाता है और हम तनाव को भूल कर एक अनोका अनन प्राप्त करते हैं महसूस करते हैं मांसिक तनाव से 21 शद्दी के एक बहुत बढ़ी समस्या है आजकल छोटी छोटी उमर में 25 साल की उमर में लोगों को हाई ब्लड प्रेशर होने लग गया है मसल्स में स्ट्रेस होने लग गया है पेट की बीमारियां हो रही है क्यों है क्योंकि वो प्रकृती से ना जुड़के जादा कंप्यूटर से जुड़े हुए है आजकल नोक्रियां ही ऐसी है वेफसाय है रात की लेट ड्यूटीज है बच्चों को प्रॉपर नीन नहीं हो पाती उसमें उटके ऑक्सिजन नहीं ले पाते और एक शोटकारे हुआ था एक बच्चे को कंप्यूटर दिया दिया और एक बच्चे ने बगीचे में कुछ टाइम व्यत्तियत किया तो स्ट्रेस लेवल्स जादा था कंप्यूटर वाले बच्चे के में पाये गए मतलब यह नहीं है कि आप computer ना यूज़ करें, computer भी आजकल हमारे ले एक बहुत बड़ी उपलब्दी है, मगर साथ ही साथ अपना रुझान थोड़ा सा प्रकिती की तरफ भी रखें बागवानी हमें तनाव अफसाद को कम करने से लेकर अपनी immune system को मजबूत बनाने के लिए मानसिक और शारेरिक स्वास्थ लाप प्राप्त किये जा सकते हैं बागवानी को स्वास्थ लाप प्राप्त करने का ये अवश्यक नहीं कि आपके पास बहुत बड़ा भगीचा हो, आप अपने घर के सामें थोड़ी सी भी जगा, यहां आपकी बैलकनी हो, यहां कहीं भी आपको जगा मिले, तो यह आपकी उपर है कि आप उनको उसको कैसे यूज करते हैं, यह फूल आपके घर को मैका सकते हैं, सबजियां आपके भोजन को केस्वात को बढ़ा सकती हैं, यहां बागवानी के आठ आश्चरे जनक विज्ञान समंदित लाप पताए गए हैं, यह तना आपको कम करती हैं, पॉजिटिविटी लाती हैं अंदर, हमार को प्रेजेंट में रखती हैं, पर्तमान में रखती हैं, और हमें आपको बविश्य की ज्यादा करना चाहिए, और ना हमार को ज्यादा जो बीद गया उसके बारे में भी जिन्दा नहीं करना चाहिए, हां बविश्य के लिए कारे करना चाहिए, प्रेजेंट में रहकर, हम नित नियम से बागवानी करती हूं पर यह जैसे लगाया हूं जिसके बारे में आपको मैंने पहले वी जानकारी दी है कुछ फलो के लगाने की कोशिच करी जैसे देखी अमरूत का पेड़ कर लगाया है मैंने और दिन प्रति दिन मैं कुछ न कुछ अपने छट पर एडिशन कर रही हूं जोड़ती जा रही हूं ने पोदों को तो अब जैसे सर्दियों की सबजियां चुरूँ हो नहीं है यह देखिए इसके पोदे में अपने आपी तीनचा टमाटर हुगा हैं तो यह हमारी जो कितने हमारी हेल्प कर दिये यह लसन है मैंने कुछ लसन भी लगाया है चत पर मेथी भी लगाई है यह है चांदनी का प्लान देखिए कितना आज थोड़ी बोचारे आई थी तो यह काफी अच्छा लग रहा है नीट एं क्लीन लग रहा है तो मैं तो रोज आती हूं सुभ आपको अच्छा लगता है मुझे तो बहुत अच्छा लगता है देखिए अब हमारे गिलोई के अंदर नीम भी उगाया एक तो यहां गिलोई भी लगी है या अलमंडा लगा हुआ है तो सबजियां भी अच्छी लगती है उतारनी सबजियां तो अच्छी लगती है अपन दूसरे प्लांट्स की भी हम देखते रहते हैं, ये पीपल लोग रहा है, आशकरती हूँ, बागवानी के लाब स्वास्तमंदी वीडियो आपको पसंद आई होगी, प्लीज लाइक, शेर माई वीडियो और कमेंट अलसो, आपके समक्ष और जानकरी लेकर आती रहूंगी, ध